Hello guys and welcome back to another reality. आज हम लोग देखने वाले हैं CANDLESTICK TRAPS, ठीक है। बहुत सारी डिमांड भी थी और जैसा कि आप लोग जानते हो कि अपने चैनल पे सिर्फ और सिर्फ TRAP TRADING रिलेटेड कंटेंट बनता है, तो आज ये ड्यूटी है कि ये मोस्ट बेसिक है कि CANDLESTICKS पे कैसे ट्रैप होते हैं, ठीक है। मैंने आप लोगों को हर तरह के ट्रैप्स बताए, हर तरह के ट्रैप्स के ऊपर ट्रेड लेके बताया है और हर जगह पे लाइव ट्रेड्स अपने अवेलेबल है अपने यूट्यूब चैनल पर भी, ठीक है। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना, ठीक है। ट्रैप्स तो देखेंगे ही, डिस्कस भी करेंगे किस तरह से आप लोगों की आई भी ओपन हो जाएगी, आप लोगों की लाइफ चेंज हो जाएगी, लेकिन इसका सॉल्यूशन भी हम लोग देखने वाले हैं। तो सॉल्यूशन मैं एंड में बताऊंगा, पहले आप लोग वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो टाइप के CANDLESTICKS यहाँ पे बनाए हुए हैं। ये है एक नेगेटिव या फिर आप बोल सकते हो बेयरिश एनगल्फिंग कैंडल, ये है एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल, ये है एक नेगेटिव पिन बार, राइट, आप बोल सकते हो इसको एक बेयरिश पिन बार, या फिर ये एक इसको बोल सकते हो आप एक बुलिश पिन बार, राइट। अब यहाँ तक जब आपने सीखा है, आप लोगों ने CANDLESTICKS की पीडीएफ देख ली होंगी, CANDLESTICKS के चार्ट्स देख लिए होंगे, सारी चीज़ें आप लोगों ने CANDLESTICKS पे देख ली होगी कि किस तरह से कैंडलस्टिक काम करती है। आप सबको पता है कि इस कैंडल को देखते ही क्या करना है, सेल करना है या फिर व्यू को सेल साइड बना लेना है, ठीक है। और ज़्यादा बेटर कब होगा आप लोगों को इस कैंडल को देखते ही सेल साइड कर लेना, जब वो मार्केट रेजिस्टेंस पे हो। रेजिस्टेंस पे अगर पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे इस तरह की कैंडल बनाता है तब तो ओहो सोने पे सुहागा हो गया, बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पे मार्केट ने बना दी है। अब इसको देखते ही बहुत सारे लोग सेल करते हैं और जैसे ही वो लोग सेल करते हैं मार्केट उनका एसएल हिट कर देता है। ऐसा अगर आप लोगों के साथ पहले होता था, अपने चैनल को देखने के बाद नहीं हो रहा है तो कॉमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक कर देना जब भी आपको लगे कि हाँ ये रिलेटेबल है, ठीक है। अब ये वाली है ग्रीन कैंडल और ये वाली है एक बुलिश कैंडल, ठीक है। अब ये बुलिश कैंडल अगर इस तरह की सपोर्ट पे बनती है तो ही काम करती है, राइट, ऐसा कुछ लोगों का मानना है। तो अब हम लोग देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स और इसका सॉल्यूशन भी देखेंगे। सबसे पहले आप लोग एग्जाम्पल्स को देख लीजिए, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे अपने को क्या दिखता है, एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट भी होता है यहाँ पे, राइट। ब्रेकआउट के साथ साथ यहाँ पे एक नेगेटिव रेड कैंडल भी बनाता है, लेकिन मार्केट एक दो तीन पंद्रह minute five minute time frame पे मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरह की नेगेटिव रेड कैंडल बनाने के बाद यहाँ पे तो वॉल्यूम भी अच्छा है, लेकिन पूरी दुनिया यहाँ पे वॉल्यूम को गलत तरीके से इस्तेमाल कर रही है। उनको लग तो रहा है कि यहाँ पे इंक्रीजिंग वॉल्यूम है, नेगेटिव वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी ज़्यादा है, लेकिन फिर भी मार्केट उनके फेवर में क्यों नहीं गया, राइट। तो वॉल्यूम का तो बहुत अलग तरीके का एक्सप्लेनेशन है, तो वो तो मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। बाकी MASTERCOURSE में वो चीज़ एक्सप्लेन्ड है डिटेल में, वॉल्यूम किस तरह से यूज होता है। तो यहाँ पे अपने को क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे रेड कैंडल बनती है लेकिन मार्केट टोटली ऑपोजिट साइड में चला जाता है, ठीक है। तो ये हो गया एक एग्जांपल, इसके सॉल्यूशंस भी हम लोग देखने वाले हैं, तो देखते रहिए। पहले एग्जांपल्स देखेंगे उसके बाद हम लोग सॉल्यूशंस देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे अपने को क्या दिखता है, एक बहुत अच्छी बुलिश ग्रीन कैंडल बनी है, bullish green candle with a good volume, right. यहाँ पे इस तरीके की बुलिश ग्रीन कैंडल बनने के बाद, इस कैंडल के ब्रेकआउट के बाद कितने लोग यहाँ पे बाई साइड गए होंगे, बहुत सारे लोग बाई साइड का ट्रेड लिए होंगे, लेकिन जो मार्केट है, मार्केट रिवर्स होके इस कैंडल के लो के नीचे जितने भी लोगों के एसएल थे वो हिट करता है और फिर रिवर्स होता है, तो फिर क्या फ़ायदा। तो फिर बहुत सारे लोग क्या सोचेंगे, नहीं नहीं it's a part of the game, होता रहता है, चलता रहता है, ठीक है, कोई बात नहीं। आप लोग डिसाइड करो, आपको जो 10 में से 2-3 बार काम करता है उसको फॉलो करना है, या फिर जो 10 में से 6-7 बार काम करता है उसको फॉलो करना है। मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा कि Trap trading 10 में से 10 बार ही काम करती है, 10 में से 6-7 बार डेफिनेटली काम करती है एंड वो उतना परसेंटेज, उतना एक्यूरेसी आप लोगों को प्रॉफिटेबल रखने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मेरा काम है सही नॉलेज आपके सामने प्रेजेंट करना, आपका काम है उसको डायरेक्टली चार्ट पे चेक करना, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। मैं जो भी आपको बता रहा हूँ, सिंपली बैंक निफ्टी का चार्ट खोलो, डेट आपके सामने, कब का चार्ट बता रहा हूँ सामने, लेटेस्ट चार्ट बता रहा हूँ, अपने अपने चार्ट पे जाके बैक टेस्टिंग करो क्या ये सच में हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे मार्केट क्या करता है, खुलते ही एक बहुत अच्छी नेगेटिव कैंडल बनाता है, उसका लो भी क्रॉस करता है और फिर क्रॉस करते ही मार्केट ऊपर के साइड में चला जाता है। तो क्या यहाँ पे ये जो बेरिश कैंडल है इसका कुछ मीनिंग नहीं है क्या, क्या इसका कुछ मतलब नहीं है क्या? बिल्कुल यहाँ पे इसका मीनिंग है, लेकिन सोल्यूशन जब मैं बताऊंगा तभी तो आपको उसका मीनिंग पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पे अपने को क्या दिखता है, फिर से एक बार एक एम टाइप की पैटर्न बनाता है मार्केट, यहाँ पे नेगेटिव कैंडल यहाँ पे मार्केट बनाता है, उसके बाद यहाँ पे नेगेटिव कैंडल बनने के बाद फिर से मार्केट क्या करता है, ऊपर चले जाता है और इस कैंडल के ऊपर जितने भी लोग थे उनको डराता है, रिमूव करता है, उनके ऐसे लेट करता है एंड then continue हो रहा है, ठीक है। अगर कैंडल के भरोसे पे अगर मार्केट जाता तो यहीं से रिवर्स हो जाता, राइट। तो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पे समझने जैसी है। अब यहाँ पे देख लिया, अब बात करते हैं पिन बार की, ठीक है। पिन बार कैंडल के ऊपर कल परसों ही अपन ने बहुत सारे लाइव स्ट्रीम भी कर रहा हूँ मैं और लाइव ट्रेड्स भी है, ठीक है। पिन बार के ऊपर मैंने आपको एक चीज़ बताई, रेजिस्टेंस पे अगर मार्केट इस तरह की रेड कैंडल बना रहा है, पिन बार कैंडल बना रहा है, तो मुझे बताइए इस तरह की कैंडल में कितने लोग यहाँ पे रेजिस्टेंस को देख के, ये रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे एक डबल टॉप भी बना रहा है, राइट। चार्ट पैटर्न का ट्रैप अब थोड़ा थोड़ा धीरे आपको सामने आ रहा होगा, डबल टॉप पैटर्न भी बना रहा है, रेजिस्टेंस जोन पे नेगेटिव पिन बार भी बना रहा है, और उसके बाद बनने के बाद लो क्रॉस करते ही लोग एंट्री लेंगे, थोड़ा सा प्रॉफिट बताते ही उनका प्रॉफिट होता है कम और सीधे जाके उनका एसएल हिट मार्केट करता है। तो ऐसा क्यों करता है, इसका रीज़न क्या है? रीज़न ही तो जानने के लिए हम लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। बाकी ट्रैप्स तो आपके साथ होती ही है, बाकी अपने चैनल पे अपन सिर्फ रीज़न और लॉजिक इसके पीछे का बताते हैं। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है, बहुत अच्छी रेड कलर की नेगेटिव कैंडल, बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग कैंडल बन, बनाता है मार्केट, लेकिन इमीडिएटली रिवर्स क्यों हो जाता है, राइट। इसका तो रीज़न है लिक्विडिटी, ठीक है। तो इसका रीज़न एक लिक्विडिटी, लिक्विडिटी के ऊपर फ्री सेशन अपने एप्लीकेशन में अवेलेबल है। प्ले स्टोर पे टाइप कर दो Young Trader Viraj, लिक्विडिटी के ऊपर एक घंटे का फ्री सेशन अपने एप्लीकेशन में अवेलेबल है, वो देखोगे इजीली आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के एग्जाम्पल्स देखने के बाद अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखने के बाद हम लोग सॉल्यूशन के ऊपर डायरेक्टली जाते हैं, ठीक है। ये है एक बहुत अच्छी रेड कैंडल, इसके बाद का भी बिहेवियर चेक कर लो, मार्केट ने लो तो क्रॉस किया लेकिन मार्केट नीचे नहीं जा पाया और फाइनली इस तरह से करके यहीं पे टाइम पास करके साइडवेज हो गया। लेकिन ये जो रेड कैंडल देख के जितने लोग सेलर्स आए थे उनको पैसा पूरा दिन मार्केट ने नहीं दिया, ये चीज़ समझ लो, ठीक है। भले ही मार्केट साइडवेज हो जाएगा, भले ही मार्केट ऑपोजिट में चले जाएगा, लेकिन जो पहली रेड कैंडल है उसको देख के जितने भी लोग सेल किए होंगे उनको यहाँ पे पैसा मार्केट नहीं दे रहा है या फिर नहीं देगा, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा सॉल्यूशन पे चले जाते हैं। अब सॉल्यूशन यहाँ पे क्या है, अब जितने भी एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताए उसमें कुछ कॉमन आपको दिखा क्या? अगर आपको कुछ कॉमन दिखा है तो अभी कमेंट कर दो कि आपने सॉल्यूशन बताने के पहले ही मैंने ये चीज़ ऑब्जर्व करी थी, ठीक है। बिल्कुल कर सकते हो आप, क्योंकि मार्केट आपके सामने, चार्ट आपके सामने, बिल्कुल आप भी ये चीज़ें ऑब्जर्व कर सकते हो, ठीक है। अब सिर्फ कैंडल अगर हम देखेंगे देखेंगे तो ये है इमोशनलेस कैंडल, ठीक है। इस कैंडल को बहुत लोग किस तरह की ट्रेडिंग करते हैं, ये कैंडल इस कैंडल के ऊपर निकलेगा तो बाय करना, इस कैंडल के नीचे निकलेगा तो सेल करना, इस कैंडल को अगर हाई क्रॉस करता है तो ये करना वो करना, इस कैंडल अगर रिटेस्ट करती है, अगर ऐसी कैंडल बनेगी वैसी कैंडल बनेगी, तो ये जो कैंडल वाली ट्रेडिंग है ये हो गई एक इमोशनलेस टाइप की ट्रेडिंग, ठीक है। तो ये हो गई, आप बोल सकते हो स्ट्रिक्टली सेटअप, जैसे सेटअप बनता है तो ट्रेड लेते हैं, जैसे ये कैंडल बनेगी तो एंट्री लेंगे, ये कैंडल बनेगी तो एग्जिट लेंगे। अब दूसरे टाइप की ट्रेडिंग कौन सी होती है, लॉजिक एंड Psychology वाली ट्रेडिंग, ठीक है। अब ये होती है थोड़ी सी इमोशंस वाली ट्रेडिंग। अब किसके इमोशंस यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आते हैं बायर्स एंड सेलर्स के इमोशंस। बायर्स एंड सेलर्स के इमोशंस किस तरह से अपने को यूज़ करने हैं उसी के बारे में तो हम लोग जानने वाले हैं, ठीक है। अब मुझे एक चीज़ बताइए कि बायर्स एंड सेलर्स, ये हो गए दो पार्टिसिपेंट, दोनों भी पार्टिसिपेंट इस कैंडल को देखने के बाद कौन सा डिसीजन लेंगे, ठीक है। अब बायर्स एंड सेलर्स में से भी दो टाइप के बायर्स होते हैं, दो टाइप के सेलर्स होते हैं, एक होते हैं रिटेलर्स, एक होते हैं इंस्टीट्यूशंस, एक होते हैं बड़े प्लेयर, ठीक है। अब बड़े प्लेयर और इंस्टीट्यूशंस, इन लोगों की अगर अपने को पता करना है, इन लोगों के फुटप्रिंट्स को फॉलो करना है, तो अपने को कौन सा कंसेप्ट यूज करना है, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस वाला कंसेप्ट, जिसके ऊपर डिटेल वीडियो अपने चैनल पे फ्री में अवेलेबल है, ठीक है। स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के ऊपर अब मुझे बताइए, जितने भी एग्जांपल मैंने आपको बताया उसमें क्या कॉमन था, आपने ऑब्जर्व किया नहीं किया तो मैं बता देता हूँ। ये है एक बुलिश कैंडल, ये भी एक बुलिश कैंडल है, ठीक है। मान लेते हैं इस कैंडल के बनते ही मार्केट और एक इस तरह की कैंडल बना दे रहा है विदाउट एनी टाइम पास। अब ये तो हो गया पाँच मिनट में, लेकिन आप लोगों को वन मिनट में लोअर टाइम फ्रेम में ये दिखेगा कि मार्केट स्लो एंड स्टेडी ऊपर ही मूव कर रहा है, इस तरह से बता के इमीडिएटली नेक्स्ट कैंडल इस तरह की बनती है। तो बड़े टाइम फ्रेम पे आपको दिखेगा कि मार्केट कंटिन्यूसली अपने मोमेंटम को उसी स्पीड से फॉलो कर रहा है। लेकिन जो एग्जांपल्स मैंने बताया उसमें क्या कॉमन था, मार्केट बुलिश कैंडल तो बना रहा है, लेकिन उसके बाद का बिहेवियर क्या है, यहीं पे हॉल्ट, यहीं पे हॉल्ट, यहीं पे हॉल्ट। तो मुझे बताइए ये क्या है, ये बायर्स जो यहाँ पे आ रहे हैं, जो आने चाहिए इस कैंडल के बाद, वो नहीं आ रहे यहाँ पे, इसीलिए मार्केट में इस तरह की कैंडल्स फेल हो रही हैं और उस तरह की कैंडल्स पे आप ट्रैप हो रहे हो। समझ रहे हो आप लोग? ये चीज़ आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंटली इसको नोट करनी है। जो स्ट्रेंथ वाली कैंडल होती है उसमें पता कैसे लगाना है, वन मिनट में चले जाओ किसी भी रेजिस्टेंस जोन पे, अगर मार्केट इस तरह से एक रेड कैंडल दो रेड कैंडल इमीडिएटली निकलता है तो आपको इस तरह की बड़ी कैंडल मिलेगी जो कि एक ट्रेंड कंटिन्यू करेगा। तो आपको क्या पता चलेगा कि हाँ ये एक स्ट्रेंथ वाला मोमेंटम है, ये एक आप बोल सकते हो कि कंटिन्यूस वाला मोमेंटम है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा जैसे कंटिन्यू वाले को कैसे कैप्चर करना है, ठीक है। यहाँ पे जो चीज़ है जो इस वाले में वो क्या है, टाइम पास है, यानी कि वीकनेस है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पे बोले, जितने भी कंसेप्ट मैं आपको Trap trading रिलेटेड सिखाता हूँ, जो चाहे वो वॉल्यूम सेटअप हो चाहे कुछ भी हो, MASTERCOURSE में उसके ऊपर लाइव ट्रेड लेके सिखाया हुआ है। पहले चार पाँच छः घंटे सात घंटे तक के कंसेप्ट है कि TRAPS के एग्जैक्टली क्राइटेरिया क्या है, सिस्टम क्या है, रूल्स क्या है, सेटअप क्या है, Psychology क्या है, लॉजिक क्या है, सारी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन है। और उसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः नहीं तीस LIVE TRADES आपको MASTERCOURSE में मिलेंगे। किस कंसेप्ट के ऊपर? Trap trading के ऊपर, कि आप लोगों को ये जो मैं कंसेप्ट बोल रहा हूँ इसको ट्रेड कैसे करना है, वो LIVE TRADES अपने कोर्स में अवेलेबल है। तो जिसको सीखना है डेफिनेटली उसको कंसिडर कर सकता है, that could be your last course. इसके बाद कोई कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जिसको फ्री में सीखना है डेफिनेटली अपने चैनल से भी सीख सकते हो, बहुत ज़्यादा गोल्ड माइन कॉन्टेंट अपने चैनल पर अवेलेबल है। एक बार चैनल की वीडियो देखना चालू करोगे तो एडिक्ट हो जाओगे इस चैनल से, ये मैं गारंटी आपको दे सकता हूँ, ठीक है। अब ये तो सोल्यूशन हमने देख लिया। अब स्ट्रॉन्ग या फिर स्ट्रेंथ, एक लास्ट पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। स्ट्रेंथ एंड वीकनेस तो आपने देख लिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मैं बताऊंगा कि क्यों इस तरह की जो रेड कैंडल्स है वो फेल हो रहे हैं, उसमें क्या कॉमन है। आपने टाइम पास वाली चीज़ तो देख ली, उससे पहले मैं आपको ये चीज़ बता देता हूँ, ठीक है। मान लेते हैं लेटेस्ट एग्जाम्पल लेते हैं कल का ही अपन, ठीक है। ये देखिए, अब कल के एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखेंगे तो मार्केट ने यहाँ पे क्या किया है, आपको एंट्री कैसे मिलेगी। ये है एक trap, day low break trap, ठीक है। मार्केट यहाँ पे नीचे आता है, रीटेस्ट ट्रैप बना के क्विकली कंटिन्यू हो रहा है या नहीं हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। क्या मार्केट क्विकली कंटिन्यू होने के बाद यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम पास कर रहा है क्या? टाइम पास अगर करता तो फिर थोड़ा सा अपने को थोड़ा सा रिस्की होता, राइट। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि मार्केट क्या करता है, क्विकली यहाँ पे एंट्री क्विकली जो मोमेंटम है उसको कंटिन्यू करता है, क्विकली अपने मूव को कंटिन्यू करता है, वेट नहीं करता, हॉल्ट नहीं करता, ठीक है। तो ये कैंडल बनाया, नेक्स्ट कैंडल बनाया, नेक्स्ट कैंडल बनाया। अब एंट्री कैसे लेंगे? रेजिस्टेंस पे मार्केट इन्वाइट करेगा, मैंने आपको क्या बोला था, ये रेजिस्टेंस है, यहाँ पे आने के बाद मार्केट यहाँ पे इन्वाइट करेगा, एक दो तीन कैंडल बनाएगा, इमीडिएटली फिर से कंटिन्यू करेगा। तो ऐसे मोमेंटम में जिसपे स्ट्रेंथ है पहले और उसके बाद अगर मार्केट में ऐसा कोई सेटअप मिलता है तो आपको ये वाला मूव कैप्चर करने को मिलेगा। अब जिसने भी वीडियो एंड तक देखी है उन लोगों के लिए एक बहुत ज़बरदस्त टिप मेरे पास है, ठीक है। जो जो रेड कैंडल के एग्जांपल्स मैंने बताए जहां पे रेड कैंडल बनाने के बाद सेलर्स को ट्रैप किया जा रहा, उसमें एक और मेजर चीज़ कॉमन थी, वो है ट्रेंड, ठीक है। अब ये चीज़ जो एंड तक देखे उन्हीं को पता है, तो अगर एंड तक देखा है तो एंड टिप वाज बेस्ट ऐसा कमेंट करके ज़रूर बता देना, ठीक है।
तो ट्रेंड अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड में रेड कैंडल बनाएगा तो सेलर्स को इन्वाइट करेगा, ऊपर ज़्यादा स्टॉप लॉसेस क्रिएट करेंगे और फिर मार्केट इस तरह से कंटिन्यू होगा ट्रेंड वाइज। आप लोग ये चीज़ समझ लो। तो अगर नेगेटिव ट्रेंड है तो मुझे बताओ स्टॉप लॉसेस कैसे मार्केट क्रिएट करेगा, बाय साइड या फिर ग्रीन कैंडल बना के इस तरह के बायर्स को TRAPS करके, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ गया होगा, समझदार को इशारा काफ़ी है। बाकी आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, समझ में आई होगी और ये वीडियो आपके ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चेंज लाएगी, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। Thank you so much for watching this video guys, see you in the next video, thank you.